Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. Video का टाइटल देख के आपको समझ में आ ही गया होगा कि इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं। अ, इस वीडियो में मैं आपको मेरी फेवरेट Deep Learning बुक्स के बारे में बताने वाला हूँ। और वीडियो को शुरू करने के पहले थोड़ा सा बस बैकग्राउंड देना चाहूँगा कि ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ। अ, अगर आप इस चैनल के एक रेगुलर फॉलोअर हो तो शायद आपको पता होगा कि इस चैनल पे मैं पिछले कई दिनों से एक Deep Learning प्लेलिस्ट के ऊपर काम कर रहा हूँ। ऑलरेडी अराउंड 80-85 वीडियोस उसमें मैंने डाल दिए हैं और इस पूरे प्लेलिस्ट का जो रिस्पॉन्स आया है आप लोगों की तरफ से वो बहुत ही अच्छा रहा है और आप लोगों ने बहुत अप्रिशिएट किया है कंटेंट को। But at the same time मुझे बहुत सारे लोगों ने रीच आउट किया ये पूछने के लिए कि सर आप कहाँ से पढ़ते हो, आपका लर्निंग सोर्स क्या है, आप कहाँ से नॉलेज गैदर करते हो। तो मैंने पास्ट में भी आपको बताया है कि मैं पढ़ने के लिए मल्टीपल रिसोर्सेज यूज़ करता हूँ, जस्ट लाइक you. मैं बुक्स भी फॉलो करता हूँ, मैं कोर्सेज भी करता हूँ और मैं ऑनलाइन जो भी रिसोर्सेज हैं, ब्लॉग्स हुए, ये सब भी मैं जा कर के विजिट करता हूँ। सो सिंस पिछले कई दिनों से नंबर ऑफ़ रिक्वेस्ट बहुत बढ़ गई कि सर आप बताओ कि आपका लर्निंग रिसोर्सेज क्या है, तो I thought कि मैं आपके साथ फॉर्मली एक वीडियो में अपने सारे के सारे लर्निंग रिसोर्सेज शेयर करूँ। तो पहले इस वीडियो के थ्रू मैं आपको अपनी फेवरेट Deep Learning बुक्स के बारे में बताना चाहता हूँ और फिर लेटर ऑन किसी और वीडियो में मैं आपको कुछ और जो रिसोर्सेज मैं यूज़ करता हूँ, लाइक कौन से यूट्यूब चैनल्स हैं, कौन से वीडियो कोर्सेज हैं, वो मैं आपको किसी और वीडियो के थ्रू बता दूंगा। But let's focus on books. इस पर्टिकुलर वीडियो में let me go through the list of books जो पर्सनली मुझे बहुत पसंद है Deep Learning के लिए, ठीक है। सो देयर आर 7 बुक्स, uh, जो मैंने लिस्ट डाउन किए हैं और ट्रस्ट मी, uh, इसमें कोई ऑर्डर नहीं है, कोई बहुत अच्छी किताब नहीं है, कोई ख़राब किताब नहीं है। uh, अलग-अलग टाइम पे मैंने ये सारी किताबें पढ़ी हैं और इसलिए मैं आपके सामने अपना फीडबैक रखना चाहता हूँ। सो एक एक करके मैं सारी बुक्स आपके सामने रिवील करूँगा और उस बुक का जो फ़ायदा है और उस बुक का जो ख़राब बात है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा, सो that आपके सामने एक बहुत रियल परसेप्शन आए उस बुक का, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हमारी फर्स्ट बुक से। सो, हमारी जो फर्स्ट बुक है वो शायद Deep Learning की सबसे फेमस बुक है। आप किसी से भी जाके पूछोगे कि Deep Learning की एक बुक बताओ जो मुझे पढ़नी चाहिए, तो everyone will name this book. इस बुक का नाम ही है Deep Learning और इस बुक के ऑथर हैं इयान गुडफेलो, योशुआ बेंजियो और एरन कोरविल। सो ये book is like the Bhagavad Gita of Deep Learning, simple शब्दों में। uh, काफ़ी मोटी बुक है, काफ़ी सारी चीज़ें इसमें कवर्ड हैं। और अगर मैं आपको बताऊं कि इस बुक की सबसे बड़ी खासियत क्या है, तो सबसे बड़ी खासियत ये है कि यहाँ पे जो कंटेंट आपको मिलेगा वो एकदम ही ऑथेंटिक कंटेंट मिलेगा। यहाँ पे आप ब्लाइंडली ट्रस्ट कर सकते हो कि इस बुक में जो लिखा है वो सही ही होगा।
और उसके अलावा जो कवरेज है बुक का वो बहुत बढ़िया है। मतलब ये बुक शुरू होती है फंडामेंटल से, जहाँ पर आपको पहले जो मैथमेटिकल फंडामेंटल्स चाहिए होते हैं Deep Learning के लिए वो पढ़ाया गया है, और उसके बाद फिर धीरे धीरे artificial neural network, convolutional neural network और फिर आर एन एन्स में ये बुक मूव करती है। नॉट ओनली दैट, लास्ट में यहाँ पर अनसुपरवाइज लर्निंग भी कवर की गई है। uh, कुछ ऐसे आर्किटेक्चर्स भी कवर किए गए हैं जो अब उतने यूज़ नहीं होते इंडस्ट्री में, but still coverage point of view से the book is very very good. So ये बुक होनी चाहिए आपके टेबल पे if you are going to pursue Deep Learning in a serious manner, तो ये बुक आपके पास होनी चाहिए। The only problem with this book is, जो मैंने पर्सनली फेस की कि मैंने भी बहुत जोश में ये बुक खरीदी थी जब मैंने शुरुआत की थी अपने Deep Learning जर्नी की, एंड I quickly realised कि इस बुक में द बिगेस्ट प्रॉब्लम इज कि ये बुक बहुत हार्ड है बिगिनर uh, के लिए। If you are a beginner और आप सीधे इस बुक से अगर Deep Learning पढ़ना स्टार्ट करोगे तो आप काफ़ी डीमोटिवेट हो जाओगे। सो, मैं पर्सनली किसी भी बिगिनर को ये बुक रिकमेंड नहीं करता हूँ। हाँ, एक बार अगर आपने थोड़ा Deep Learning पढ़ लिया है, थोड़े बहुत प्रोजेक्ट्स बना लिए हैं, तो फिर आपको ये बुक्स उठानी चाहिए और इसके ऊपर आपको एक पूरा गो थ्रू देना चाहिए, तब आप इस बुक से काफ़ी कुछ एक्सट्रैक्ट कर पाओगे। But if you are a beginner, I would not recommend, this should not be your first Deep Learning book, ठीक है। ऑल्सो uh, इस बुक की एक अच्छी बात यह है कि अगर खरीदने जाओगे तब तो ये बहुत महंगी है ये बुक, अराउंड 4800 दिख रहा है अभी अमेजोन पे। हालांकि इसका प्राइस बहुत फ्लक्चुएट करता रहता है, मैंने पास्ट में कभी हज़ार रुपये के आसपास में भी खरीदी थी। But the good part is कि इस बुक का एक ऑनलाइन वर्जन है। uh, इस यूआरएल पे आप हिट करो Deep Learning book dot O R G और यहाँ पे जाकर के आप इस बुक को पढ़ सकते हो, ठीक है। तो you can see, uh, जैसा मैंने बोला था शुरुआत में फंडामेंटल्स बताए हुए हैं, linear algebra, probability and information theory, numerical computation और Machine Learning के भी बेसिक्स आपको बताए गए हैं। तो मैंने पर्सनली ये तीन चार, uh, जो चैप्टर्स हैं ये अच्छे से पढ़े थे और आपको भी पढ़ने चाहिए। These are really good. यहाँ पे जो मैथ्स आपको पढ़ाया गया है पूरा का पूरा लीनियर अलजेब्रा कवर नहीं किया गया है, बट उतना कवर किया गया है जितना आपको Deep Learning में रिक्वायर्ड होता है। तो उस सेंस में ये जो फर्स्ट पार्ट है इस बुक का वो बहुत ही अच्छा है और वो बिगनर भी पढ़ सक पढ़ सकता है बाय the way, ठीक है। उसके बाद यहाँ से मेन पार्ट शुरू होता है, मॉडर्न प्रैक्टिकल डीप नेटवर्क्स। तो यहाँ पे A N N, A N N को कैसे ऑप्टिमाइज किया जाता है, कॉन्वोल्यूशनल नेटवर्क्स और फिर सीक्वेंस मॉडलिंग कैसे किया जाता है using recurrent and recursive networks. मेरी नॉलेज में शायद यहाँ पे आपको ट्रांसफॉर्मर्स और अटेंशन uh, के अराउंड कंटेंट नहीं मिलता है, तो that is a let down. And last में you can see यहाँ पर आपको थोड़ा सा अनसुपरवाइज लर्निंग का भी कंटेंट मिलता है, uh, जैसे ऑटो एनकोडर्स वगैरह के बारे में यहाँ पे चैप्टर्स हैं, ठीक है। तो overall this is the Bhagavad Gita of Deep Learning, and if you are pursuing Deep Learning in a serious fashion, go get this book और at least go through whenever you have time via the online mode, ठीक है। Now let's move on to the second book. The second book is Deep Learning with Python और it's written by Francois Chollet. I don't know how to pronounce his name. He is a French author. Uh, he is the same guy by the way जिसने uh, केराज लाइब्रेरी बनाई है। Uh, ये बुक मुझे बहुत पसंद है पर्सनली, और this was my first Deep Learning book जो मैंने एंड टू एंड पढ़ी थी पूरी की पूरी। The best part about this book is कि it is very very simple, मतलब ऐसा लिखा है, इतने सिंपल शब्दों में लिखा है कि किसी बिगनर को बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। प्रॉब्लम uh, इज़ कि ये पूरी की पूरी केरास पे बेस्ड है, ठीक है। यहाँ पे आपको जो भी कोड एग्जाम्पल्स वगैरह दिखाई देंगे सब केराज में लिखा हुआ है, which is not a problem if you are a beginner. Most likely आप केराज से ही स्टार्ट करोगे। तो this is a very good book. इसमें भी कवरेज पॉइंट ऑफ व्यू से सब कुछ कवर्ड है। शुरू में बताया गया है Deep Learning का इंपॉर्टेंस, uh, उसका हिस्ट्री, उसके बाद स्टार्ट किया गया है आर्टिफिशियल Neural Network, फिर कॉन्वोल्यूशनल Neural Network, उसके बाद आर एन एन, और उसके बाद लास्ट में इफ़ आई रिमेंबर करेक्टली कुछ और एडवांस न्यूरल नेटवर्क्स भी पढ़ाए गए हैं, जैसे कि गैन्स वगैरह के बारे में भी इस बुक में कंटेंट आपको मिलेगा। And the best part about this book is the language is very very lucid, beginner friendly, and this can be your first Deep Learning book. The only downside is कि बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाती है बुक, बिगनर के हिसाब से चीज़ों को समझाती है और थोड़ा कोड वोड आपको दिखाई देगा, बट बहुत डेप्थ में अगर आप सीख कर रहे हो नॉलेज तो वो ये बुक आपको डिलीवर नहीं करती, ठीक है। तो दैट्स वाई आई सेड कि this should be your first book, जहाँ से आपको एक इंट्रोडक्शन मिल जाए, उसके बाद फिर आगे की बुक्स में आप मूव मूव ऑन कर सकते हो, ठीक है। Third book is again a very famous book. Machine Learning के लिए इस बुक को बेस्ट बुक बोला जाता है, Hands on Machine Learning. और इस बुक में एक्चुअली दोनों चीज़ें हैं, ये शायद आपको पता होगा, इसमें Machine Learning भी है और इसमें Deep Learning भी है। तो Deep Learning जो दी हुई है uh, वो अच्छी है, मतलब मैंने जितना पढ़ा है I really like it. The only problem is कि इस पूरी बुक में जो अप्रोच है वो बहुत ही ब्रेथ फर्स्ट अप्रोच है, ज़्यादा चीज़ें कवर करने की कोशिश की गई है, जिसकी वजह से ये बुक डेप्थ में नहीं जाती है। सेकंड मेरे को प्रॉब्लम जो लगी इस बुक में वो ये थी कि टेंसर फ्लो पे बहुत फोकस किया गया है। Deep Learning में अगर दस चैप्टर्स हैं तो उसमें से तीन चार चैप्टर्स में टेंसर फ्लो के ऊपर बहुत काम दिखाया गया है, तो that is also a problem. Also transformers और सेल्फ अटेंशन जो आजकल बहुत चल रहा है उनके ऊपर आपको इस बुक में कंटेंट नहीं मिलेगा। I am talking about the second edition, मैंने थर्ड एडिशन नहीं पढ़ा है, सो मे बी थर्ड एडिशन में उन्होंने ऐड कर दिया होगा, बट सेकेंड एडिशन तक ट्रांसफॉर्मर्स के बारे में कंटेंट नहीं था। But on the whole it's a good beginner friendly book, और अगर आपको ब्रेथ ऑफ नॉलेज चाहिए you can go purchase this book, and Machine Learning के लिए तो ये बुक आपको खरीदनी चाहिए, ठीक है।
Uh, या next one is a very interesting book. शायद आपने इस बुक का नाम नहीं सुना होगा। Uh, इस बुक का नाम है Grokking Deep Learning और ये ग्रॉकिंग सीरीज वाली बुक्स में आती है। Grokking Machine Learning भी एक बुक है, ग्रॉकिंग डेटा स्ट्रक्चर्स बोल के भी एक बुक है। तो ये एक बहुत बढ़िया सीरीज ऑफ बुक्स है जहाँ पे, अ, किसी भी टेक्नोलॉजी को बहुत सिंप्लीफाई करके बताया जाता है। तो इस बुक में ना Deep Learning को बहुत सिंप्लीफाई किया गया, बहुत बहुत मोटी किताब नहीं है, बहुत बहुत कम नंबर ऑफ पेजेस हैं, but the way the topic is being presented that is phenomenal. इस बुक में, अ, इतना फंडामेंटल तरीके से Deep Learning को समझाया गया है कि मुझे लगता है कि कोई स्कूल स्टूडेंट भी समझ सकता है। नॉट ओनली दैट, आप चाहो तो आप स्क्रैच से Deep Learning के न्यूरल नेटवर्क्स को कोड भी कर पाओगे अगर आप एक किताब, ये वाली किताब पढ़ लो, ठीक है। तो this is also a very good book. ये बुक मैंने अराउंड तीन चार साल पहले पढ़ी थी and again one of the first books जो मैं Deep Learning पे मैंने पढ़ा था and I really liked it. Language बहुत ही ल्यूसिड है, बिगिनर फ्रेंडली है। द ओनली प्रॉब्लम इज कि बहुत डेप्थ में नहीं जाती है ये बुक, ये आपको बस न्यूरल नेटवर्क्स के फंडामेंटल समझाती है। आई डोंट थिंक इसमें, uh, we have chapters on, uh, R N N and C N N, I don't remember exactly, और ट्रांसफॉर्मर्स वगैरह का तो कंटेंट आपको नहीं मिलेगा इस बुक में। Uh, so again very beginner friendly, simpli-, simplified language में सिंप्लीफिकेशन करके Deep Learning समझाया गया है इस बुक में, not for in depth, uh, learning. अगली किताब is a very interesting book. This book is called Deep Learning for Coders with Fast AI and PyTorch. ये बुक को मैंने इसलिए इस लिस्ट में रखा है because ये first of all Deep Learning का एंटायर कवरेज आपको देती है। सेकेंड, ये पाईटॉर्च में लिखी हुई है, PyTorch and Fast AI. Fast AI is a library built on top of PyTorch. तो ये पाईटॉर्च वाला एंगल आपको दिखाती है। और इस बुक की बेस्ट जो बात है वो ये है कि बहुत ही शानदार बंदे ने बुक लिखी है, Jeremy Howard. I am pretty sure आपने उनके बारे में सुना होगा। So, uh, he is the guy behind Fast AI. So ये बुक की सबसे बड़ी खासियत क्या है कि ये बहुत ही प्रैक्टिकल अप्रोच लेती है Deep Learning की तरफ। मतलब this book focuses on building applications with the help of Deep Learning, और बहुत ज़्यादा ऐसा थियोरेटिकल फाउंडेशन बनाने के बदले they just teach you the fundamentals and then just jump on to building applications. So ये भी एक बहुत अच्छी बात है इस बुक की। If you are looking to build some projects in Deep Learning और अभी आपके पास कुछ भी नॉलेज नहीं है, this could be a very good book for you. ठीक है, अगेन uh, ये बुक महँगी है uh, अगर आप अमेजोन पे खरीदने जाओ, but the best part about this book is कि इसका एक online version is available, so you can see, uh, सारा कंटेंट और सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल है। और uh, ये बुक बहुत अपडेट भी होते रहती है, जैसे रिसेंटली, uh, I have seen कि कुछ टॉपिक्स यहाँ पे ऐड हुए हैं और इसमें कवरेज पॉइंट ऑफ व्यू से आपको सब कुछ मिलेगा। आपको यहाँ पे अटेंशन एंड ट्रांसफॉर्मर्स भी मिलेगा, स्टेबल डिफ्यूजन जो आपका जेन ए आई में इमेज बेस्ड जो भी मॉडल्स होते हैं उनके पीछे का जो मॉडल है, स्टेबल डिफ्यूजन के ऊपर आपको चैप्टर्स मिलेंगे। और उसके अलावा बाकी जो बेसिक चीज़ें आपको चाहिए होती हैं वो सब कुछ यहाँ पर है। सो वेरी गुड बुक और you can go through this one also, ठीक है। Next book is again a book जो फंडामेंटल्स के लिए बहुत अच्छी है और ये मैंने बहुत लोगों के रिकमेंडेशन के बाद पढ़ी थी। uh, इस बुक का नाम है neural networks and deep learning और ये माइकल नीलसन ने लिखी है। और uh, इस बुक का कोई मुझे ऐसा फिजिकल कॉपी नहीं मिला, ये ऑनलाइन वर्जन ही मुझे मिला पीडीएफ। और uh, ये बुक मैंने पूरी नहीं पढ़ी है ऑनेस्टली, बट जितनी भी मैंने पढ़ी है I really liked it because again it is a beginner friendly book और अगेन स्क्रैच से कोड करके दिखाया है इसमें न्यूरल नेटवर्क्स को, तो वो एक बहुत अच्छी चीज़ लगी मुझे। अगर आप गो थ्रू करोगे इस बुक को तो you would find कि एकदम बिगिनर लेवल पे समझाया गया है Deep Learning के बेसिक्स को, एंड नॉट ओनली that, उसी जगह पे फिर हाथ से स्क्रैच से कोड करके भी दिखाया गया है कि कैसे आप खुद का Neural Network बिल्ड कर सकते हो। The problem with this book is कि ये बुक में कंटेंट बहुत लिमिटेड है, मतलब ए एन एन के ऊपर काफ़ी काम है, सी एन एन के ऊपर भी थोड़ा सा कंटेंट है, बट उसके आगे आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। सो uh, यहाँ पर you can see कि फंडामेंटल्स ऑफ Neural नेटवर्क्स बताया हुआ है, बैक प्रोपोगेशन कैसे काम करता है वो बताया गया है, उसको कैसे ऑप्टिमाइज किया जा सकता है ये बताया हुआ है, uh, और उसके बाद फिर सीधे थोड़ा सा कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क्स के बारे में बात की गई है, एंड दैट्स इट। इस बुक में और आपको कुछ नहीं मिलेगा, बट जो भी है वो बहुत अच्छा है। So if you are a beginner looking out for a beginner friendly book, this can be a good book, ठीक है। And the last one is a book जो मैं अभी रिसेंटली पढ़ रहा हूँ, इनफैक्ट मेरे टेबल पे अभी रखी हुई है, और इस बुक का नाम है natural language processing with transformers. So ये बुक एक्चुअली uh, थोड़ी अलग है। uh, इसमें आपको Deep Learning का एक बहुत स्पेसिफिक पार्ट कवर करके दिखाया गया है और वो है ट्रांसफॉर्मर्स, ठीक है। इस बुक का पूरा थीम है कि आप कैसे ट्रांसफॉर्मर्स को यूज करके NLP एप्लीकेशंस बना सकते हो, ठीक है। And this book is highly practical, मतलब एकदम चैप्टर वन से ही सीधे आपको एप्लीकेशंस कैसे बनाए जाते हैं with the help of different transformer libraries, यहाँ पे हगिंग फेस यूज किया गया है वो बता रखा है। और इफ यू आर समवन जिसको ट्रांसफॉर्मर्स आर्किटेक्चर का नॉलेज हो गया है, फंडामेंटल लेवल पे थियोरेटिकल नॉलेज हो गया है, and now you want to see कि प्रैक्टिकली ट्रांसफॉर्मर को कैसे यूज किया जाता है to build really good applications, तो this book is for you. So मुझे बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी uh, कि सर प्रैक्टिकली ट्रांसफॉर्मर्स पे काम करके दिखाओ कुछ वीडियोस, तो मैंने फिर ये बुक खरीदी।
Just to enhance my knowledge. Past में मैंने हगिंग फेस लाइब्रेरी यूज़ की थी, बट इस बुक में कुछ बहुत अच्छी चीज़ें मुझे देखने को मिली कि कैसे आप एक NLP एप्लीकेशन को सिर्फ बना नहीं सकते, उसको और ऑप्टिमाइज कर सकते हो, कैसे उसको डिप्लॉय कर सकते हो। तो बहुत एंड टू एंड नॉलेज मिल रहा है, प्रैक्टिकल नॉलेज अराउंड ट्रांसफॉर्मर्स। इसके अलावा इस बुक में और कुछ भी कवर्ड नहीं है। अगर आप चाहते हो कि एक फुल कवरेज वाली बुक आपको मिले जहाँ पे ANN से शुरू किया गया है, उसके बाद ऑप्टिमाइजेशन पढ़ाया गया है, फिर CNN, फिर RNN, तो ये सब इस बुक में नहीं है। ये बुक शुरू होती है ट्रांसफॉर्मर से, ख़त्म होती है ट्रांसफॉर्मर्स पे, और इस बीच में ये कुछ 6-7 एप्लीकेशंस आपको बना के दिखाते हैं, like, uh, text summariser, text generation, text classification, जो भी आपके NLP एप्लीकेशंस आपने सुने हैं, NER, वो सब इस बुक में, uh, बनाए गए हैं। और ये book, uh, I guess one of the authors is also, uh, someone who has created the Hugging Face Transformers library, if I am correct. Uh, अब मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा, बट अगर आप यहाँ ऑथर्स के डिटेल में जाओगे तो शायद आपको पता चल जाएगा। सो या someone who has got great experience, uh, in practically writing Transformers का कोड। सो या ये 7 बुक्स हैं जो मैंने पढ़ी हैं पर्सनली और मैं आपको रिकमेंड करूंगा if you are a beginner और intermediate level deep learning learner. तो दीज आर द बुक्स जो आपके टेबल पे हो सकती हैं और आपको डेफिनेटली हेल्प करेंगी। ठीक है, तो आई होप ये छोटा सा वीडियो आपके लिए हेल्पफुल था। आ, अगर हेल्पफुल था तो प्लीज़ लाइक करना, और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ do सब्सक्राइब। और हाँ, अगर आप चाहते हो कि मैं एक और वीडियो बनाऊं जहां पे मैं अपने फेवरेट Deep Learning कोर्सेज और यूट्यूब चैनल्स और ब्लॉग्स एंड वेबसाइट्स शेयर करूं, तो प्लीज़ कमेंट में मेरे को बताना। आ, अगर मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स दिखाई देंगे तो मैं बहुत जल्दी वो वीडियो बना करके डालूंगा। आ, अगर नहीं रहेगा तो फिर ठीक है, will move on to the next topic of our 100 days of deep learning playlist. ठीक है, सो या, आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।